हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है हमारे RKG technical YouTube channel पे। आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि जब भी आप पाइपिंग फिटर या Pipe fabricator आप interview के लिए जाते हैं इंडिया या गल्फ कंट्री के लिए, तो क्लाइंट आपसे पूछ सकता है कि एक इंच का Elbow center कितना होगा या 45 Degree 60 Degree, किसी भी Degree में आपको Elbow center जानकारी रखना बहुत ही आवश्यक है। तो आज के इस video में हम लोग कंप्लीट सीखेंगे कि किसी भी Degree में है, कितना भी इंच का है, तो आपका Elbow center कैसे आप पता कर सकते हैं। तो आज के इस video में हम लोग कंप्लीट सीखेंगे कि जितना भी इंच का है किसी भी Degree में आपको अगर पता करना है कि अगर 45 Degree में 4 इंच का Elbow center कितना होगा, 45 या 60 Degree में 1 इंच का Elbow center कितना होगा, तो आपको 1 इंच का मालूम हो जाता है। तो आप जितना इंच का निकालना चाहते हैं उत-, उतना में आप गुणा करके निकाल सकते हैं। बट आपको 1 इंच का 45 या 60 या किसी भी Degree में आपको मालूम करना बहुत ही आवश्यक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका जो फार्मूला है, तो इसका जो फार्मूला है मैं लिख लिया हूँ ताकि थोड़ा फास्ट बता सकूँ, ताकि वीडियो लंबा ना हो। तो देखिए, Elbow 3 टाइप का होता है, एक स्टैंडर्ड रेडियस होता है, एक शॉर्ट रेडियस होता है, एक लॉन्ग रेडियस होता है। स्टैंडर्ड रेडियस का आपका 38.1 होता है, शॉर्ट रेडियस का 25.4 होता है, लॉन्ग रेडियस का 50.8 होता है। तो आप जितना इंच का निका-, निकालना चाहते हैं तो आप तो 38.1 में 4 इंच का निकालना है तो 4 इंच का निकाल सकते हैं। बट अगर आपको पूछ देता है क्लाइंट की 1 इंच में स्टैंडर्ड रेडियस, तो खास करके ज़्यादा आपको स्टैंडर्ड रेडियस में पूछा जाता है। तो आपको स्टैंडर्ड रेडियस में याद, याद रखना है कि हमारा 1 इंच का 45 Degree में स्टैंडर्ड रेडियस में कितना होगा Elbow center. तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो फार्मूला है आपका, देखिए रेडियस यानी 38.1, ये रेडियस इंटू 10। अब आपको कितना Degree में चाहिए, कितना Degree का निकालना है, 90 Degree का, 45 Degree का, 60 Degree का, किसी भी Degree का निकालना है तो रेडियस इंटू 10 कोस्ट में आपको Degree देना है, जितना Degree का निकालना चाहते हैं तो निकालना चाहते हैं तो ये Degree भगे 2 आपको कर देना है इंटू पाइप साइज, जितना इंच का आपको निकालना है, 1 इंच का निकालना है, 2 इंच का निकालना है। आगे मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा और निकाल के भी बताऊंगा ताकि जो भी डाउट है आपका वो क्लियर हो जाएगा। तो देखिए फार्मूला क्या है, रेडियस इंटू 10 कोस्ट Degree भगे 2 इंटू पाइप साइज, जितना इंच का। तो देखिए एक मैं निकाल के रखा हूँ ताकि थोड़ा इजी हो जाएगा। तो देखिए 38.1 रेडियस, आप चाहे तो शॉर्ट रेडियस में निकाल सकते हैं, लॉन्ग रेडियस में निकाल सकते हैं। तो खास करके आपको स्टैंडर्ड रेडियस में याद भी रखना चाहिए, 45 Degree 60 Degree का और 30 Degree का खास करके आपको याद रखना चाहिए। अगर इस फील्ड में आप आगे काम करना चाहते हैं तो ये सब जानकारी रखना आपको बहुत ही आवश्यक है। तो अड़तीस पॉइंट वन इंटू टेन, ये 45 Degree में निकाले हैं तो कोस्ट 45 Degree भगे टू इंटू पाइप इंच, ये इंच दिया हुआ है 45 Degree वन इंच का निकालना है तो पंद्रह पॉइंट पंद्रह पॉइंट सात आठ आपका निकल के आ गया, फिफ्टीन पॉइंट सेवन एट आपका ये निकल के आ गया। तो इसी फॉर्मूले से, इसी तरीके से आप जितना इंच का निकालना चाहते हैं, जैसे ये अड़तीस point one into ten cost degree sixty degree में निकालना है तो सिक्सटी Degree में भगे टू कोस्ट इंटू फोर इंच निकालना है तो एटी सेवन पॉइंट वन, अगर एक इंच का निकालेंगे तो ट्वेंटी वन आएगा। इसी तरीके से अगर ये आपका ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर इंटू ये शॉर्ट रेडियस है तो इंटू टेन नाइन्टी भगे टू, एक में आपको निकाल के भी दिखा देता हूँ ताकि जो भी डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा। तो एक में आपको निकाल के दिखा देता हूँ ताकि जो भी डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा। तो देखिए आपको क्या करना है, रेडियस कौन सा रेडियस में निकालना है तो स्टैंडर्ड रेडियस में। तो स्टैंडर्ड रेडियस का आपका क्या होता है, अड़तीस पॉइंट वन होता है। तो आपको अड़तीस पॉइंट वन, अड़तीस पॉइंट वन पॉइंट वन तो स्टैंडर्ड रेडियस में निकाल रहे हैं तो अड़तीस point one into ten, ten cost आप डाल लेंगे, कोस्ट ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा, किसी में नहीं आता है तो आपको कोस्ट भी डाल लेना है। कोस्ट Degree आपको जितना Degree में निकालना है, जैसे हमको मान लीजिए हमको सिक्सटी Degree में निकालना है तो सिक्सटी भगे टू कर देना है, भगे टू, और ये कोस्ट दाब लेना है, cost cost into into pipe जितना इंच का निकालते हैं तो इंटू वन करेंगे तो आपका एक इंच का twenty one point double nine आपका अड़तीस सिक्सटी Degree में वन इंच का Elbow center निकल के आ गया। अगर आपको जितना इंच का निकालना है तो ये फोर दाब देते हैं, फोर इंच दाब देते हैं, फोर, तो आपका ये eighty seven point nine eight आपका निकल के आ गया। तो इसी तरीके से आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं किसी भी रेडियस का ये फॉर्मूले से और ये तरीके से आप जितना इंच का निकालना चाहते हैं ये तरीके से निकाल सकते हैं। और दोस्त प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.